हर हर महादेव राधे राधे दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल निस्वार्थ ज्यान पर दोस्तों अगर आप भी घर बैठे पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री जी और प्रदीप मिश्रा जी के उपाय सुनना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्र कर लें क्योंकि हम इस चैनल पर हर रोज गुरुजी के उपाय आप लोगों को बताते हैं इसलिए चैनल सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें दोस्तों बहुत समय से आप लोगों के प्रशना रही है कि शाम की पूजा का सही समय क्या होता है शाम को दीपक कब जलाना चाहिए और दीपक जलाते समय किस नियम का पालन करना चाहिए अगर हम शाम को दीपक जलाते हैं तो क्या हमें सनान करना आवश्यक है। पूरी तरह से संध्यावंदन पर आधारित है, शाम के समय जो आप संध्यावंदन करते हैं, पूजा आराधना करते हैं, दीप्रजवलित करते हैं, वह किस प्रकार से आपको करना है, किस नियम का पालन करना, है मतलब आज की विडियो पूरी तरह से आपके प्रशनों पर लाइक्स और आपके कमेंट मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं यह एक मात्र जरीया है जिससे मुझे पता चलता है कि आपको यह वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए यह वीडियो उपयोगी है तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक जरूर करें इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में भगवान श्री राम के नाम का जैकारा भी जरूर लगाएं इससे आपको सकारात्मक उर्जा की प्राप्ति होती है और अगर आपका कोई भी सुझाव हो कोई भी प्रश नया कोई विशेश वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें सबसे पहले बात करते हैं कि शाम को पूजा करने से पहले क्या स्नान करना आवश्चक है देखिए शास्त कि अनुसार पूजा में शुधता आवश्चक होती है तो जब हम सुभा पूजा करते हैं तब तो स्नान करना अत्यंत आवश्यक होता है सुभा बिना स्नान के पूजा नहीं करना चाहिए लेकिन शाम की पूजा आप हात पाव मुह धोकर भी कर सकते हैं जरूरी नहीं है आप स्नान करें अब देखिए आप चाहे तो वस्तर भी बदल सकते हैं या फिर आप सिर्फ हाथ मुह धोकर कुल्ला करके भी पूजा कर सकते हैं अब देखिए जैसे कि आपको शान के समय पूजा करनी है तो दिन में भी आप शुद्धता का ध्यान रखें ज शान के समय बिना स्नान किये भी सिर्फ हाथ पाव की पूजा कर सकते हैं और चाहें तो स्नान भी कर सकते हैं जैसे कि गर्मियों के दिन है तो शान के समय भी आप स्नान करके पूजा कर सकते हैं तो बहुत सारी चीजें आप स्वयं भी अपने विवेक से निर्धारित कर सकते अगला प्रशन है आपका की शान की पूजा में दीपक इस समय जलाना चाहिए तो देखिए शान को जो पूजा का समय होता है वह गोधुलिबेला का समय होता है प्रदोशकाल का समय होता है मतलब जी समय सूर्य अस्थ हो रहे होते हैं उस समय हमारे घर में दीपक प्रजवलित हो जाना चाहिए अब जैसे की आप लोगों के प्रशन आते हैं कि कितने बजे दीपक जलाना चाहिए शाम को तो देखिए शाम को सूरियास्थ का समय हर मौसम में अलग-अलग होता है कभी जैसे की सर्दिया चल रही होती है तो 4 बचकर 30 मिनट पर भी सूरियास्थ हो जाता है कभी कभी 5 बचकर 30 मिनट तक भी सूरियास्थ हो जाता है जैसे गर्मियों का मौसम है तो 6 बचकर 30 मिनट से लेकर 7 बजे तक ऐसे ही सूरियास्थ का समय होता है कई बार 7 बचकर 30 और यह ठीक भी नहीं होगा, एक ही समय पर हर बार हम दीप प्रजवलित नहीं कर पाएंगे, इसलिए संध्याकाल का ध्यान रखिये, जब संध्याकाल का समय होता है, मतलब जब सूर्य अस्थ हो रहा होता है, उस समय आप अपने घर में दीपक प्रजवलित कर दीजिए, और अब बात करते हैं कि कितने दीपक आपको अपने घर में प्रचलित करने चाहिए प्रति दिन शास्त्रों के अनुसार संध्याकाल में प्रति दिन अपने घर के मुख्यद्वार पर एक दीपक जरूर जलाना चाहिए इससे क्या होता है देखिए शास्त्रों के अनुसार शाम क संध्याकाल में लक्ष्मी माता और उनकी बहन दरिद्रता दोनों ही भ्रमन पर निकलती है, तो जीस घर के मुख्यद्वार पर दीपक प्रजवलित होता है, उस घर में मा लक्ष्मी प्रवेश कर जाती है, और जीस घर के मुख्यद्वार पर दीपक नहीं जग रहा हो, उस घ प्रवेश कर जाती है तो इसलिए मा लक्षमी का प्रवेश आपके घर में हूँ इसके लिए घर के मुख्यद्वार पर एक दीपक जरूर प्रजवलित करना चाहिए और हाँ घर के मुख्यद्वार पर जो दीपक प्रजवलित किया जाता है संध्याकाल में इसके बहुत सारे फायदे शास्त्र में बताये गए हैं शास्त्रों के अनुसार संध्याकाल में जीस घर के मुख्यद्वार पर दीपक प्रजवलित होता है उस घर में किसी भी प्रकार की नकाराक्म कूर्जा प्रवेश नह आपके घर में बनी हुई है तो घर के मुख्यद्वार पर जो हम दीप प्रजवलित करते हैं इससे घर का पित्री दोश भी समाप्त हो जाता है और इसके अलाबा घर में किसी भी प्रकार की अशांती रहती हो या फिर आपके घर में बीमारियां बहुत रहती हैं कलर रहता है आर्थिक तंगी रहती है तो घर के मुख्यद्वार पर हम दीप प्रजवलित करते हैं तो समस्थ प्रकार की परिशानियों से दुखों से आपको मुक्ती मिल जाती है इसलिए घर के मुख्यद्वार पर दीप प्रजवलित करना अत्यंत आवश्यक होता है तो शास्त्रों क अनुसार अगर शाम के समय संध्याकाल में तुलसी की जड़ के पास अंधेरा रहता है। अगर आप तीनों दीपक प्रतिदिन प्रजवलित करते हैं तो विश्वास रखिए आपके घर की बहुत सारी परेशानिया स्वयही समाप्त हो जाती है। प्रयोग करना चाहिए या फिर शुद्ध घी का गाय के घी का किस चीज से हम दीपक प्रजवलित करें तो देखिए शास्त्रों के अनुसार सरसों के तेल का दीपक हर। जगह प्रजवलित नहीं करना चाहिए सरसों का तेल करवा तेल कहा जाता है। इस तेल को हम प्रजवलित करते हैं। शनिदेव के लिए शनिदेव के लिए अगर आप दीपदान करते हैं शनिवार के दिन तो आपको सरसों तेल का दीपक प्रजवलित करना चाहिए और आप चाहे तो जैसे की पीपल का व्रिक्ष होता है वहाँ पर भी सरसों के तेल का दीप प्रजवलित कर सकते हैं या फिर भैरव देवता होते हैं उनके लिए भी तेल का दीपक प्रजवलित किया जाता है इसके अलावा कहीं पर भी सरसों तेल का दीप प्रजवलित करन अब देखिए ऐसे समय में जबकी गाय का शुद्ध घी नहीं मिल पाता है तब हमें क्या करना चाहिए तब आपको गाय के घी के नाम पर जो भी घी मिल जाता है या फिर शुद्ध घी मिल जाता है उसका प्रयोग कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो तेल तेल का दीप प्रज अपने घर में चाहे आप घर के मुख्यद्वार पर प्रजवलित करें या फिर तुलसी के पास प्रजवलित करते हैं या फिर घर के इशान कोण में प्रजवलित करते हैं सभी दीपक। पर नहीं रखा जाता है, दीपक रखते समय प्रतिदिन दीपक के नीचे थोड़ा सा आप चाहे तो चावल रख सकते हैं, या फिर आप चाहे तो थोड़े से पुष्ट रख सकते हैं, और हाँ अगर आप दीपक के नीचे चावल रखते हैं, तो इस बात का आपको ध्यान तो इससे घर में दरिद्रता आती है, इसलिए अखंडित चावल होने चाहिए अगर आप दीपक के नीचे रखते हैं, तो और जैसे की कई लोगों के प्रशन आते हैं कि प्रति दिन जो दीपक के नीचे हम चावल रखेंगे, तो उस चावल का अगले दिन क्या करना चाहिए, तो अगले दिन उठा कर आप पक्षियों को डाल दीजिए पक्षी उसे खा जाते हैं, और घर में जो आप इशान कोन में दीप प्रजवलित करते हैं, हैं मतलब घर के मंदिर में जो दीपक प्रजवलित किया जाता है, उस दीपक को आप किसी पात्र में भी रख सकते हैं, जैसे कि एक छोटी सी प्लेट ले लीजिए, उसी प्लेट में दीपक रख दीजिए, और उस दीपक को हम प्रजवलित करते हैं. मतलब घर के मंदिर में जो दीपक प्रजवलित करेंगे वहां आप किसी पात्र में भी रख सकते हैं, लेकिन सीधे जमीन पर आपको कोई भी दीपक नहीं रखना इस बात का ध्यान रखिये, और आपका अगला प्रश्न है कि शाम की पूजा करते समय किस मंत्र का जब करना, च अब भी शाम के समय जब आप दीपक प्रजवलित करते हैं, उस समय आप किसी भी मंत्र का जब कर सकते हैं, जैसे कि आप चाहे तो माता रानी कृष्न कनहया के किसी मंत्र का जब कर सकते हैं, आपके कोई इष्ट देवता हो, तो उनके मंत्रों का भी जाब कर सकते हैं, दुर जवलित कर सकते हैं, संध्यावंदन कर सकते हैं, क्योंकि शास्त्रों में कहा गया है कि मौन रहकर कभी भी पूजा नहीं करनी चाहिए, जो भी शुब कर्म होते हैं, वह मंत्र उच्चारण के साथ ही संपूर्ण किये जाते हैं, इसलिए मंत्रों चारण आवश्यक है, कोई भ दीपक जलाने का जो शास्त्रों के अनुसार मंत्र है, वह मैं आपको स्क्रीन पर भी देदूंगा और पढ़कर बता देता हूं, मंत्र है शुबहं करोती, कल्यानम आरोग्या धन संपदाशत्रु बुद्धी विनाशाय गीत गाया नमोस्तुते दीपों जोती परब्रह, म जोती जणारगं दीपों भारत में पापा संध्यादीप नमोस्तुते इस मंत्र का जब दीपक प्रजवलित करते समय करने से कहा जाता है, कि सभी प्रकार के पापों से मुक्ती मिल जाती है, और दीप देवता जो होते हैं, वह हमारे जीवन में प्रकाश करते हैं, तो सकते हैं और घर के मंदिर में ही रख दीजिए जहां पर आपको दीपक प्रजवलित करना है तो जब आप दी जलाएंगे तब आप इस मंत्र को देख कर पढ़ सकते हैं और कुछ दिनों में तो याद हो ही जाता है तो यह है आज की विडियो जिसमें शाम की पूजा से संधित संपूर्ण जानकारी मैंने आपको शेयर की है उम्मीद करता हूँ विडियो आपके लिए उपयोगी होगी इसके अलावा भी अगर आपका कोई प्रशन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और यह विडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर दूर बताएं मिलते हैं आपसे अगली विडियो में तब तब के लिए जय श्री रांग